तो देखिए, सबसे पहले एक संतोपंथ ग्लेशियर या फिर हिमनद है जहाँ से विष्णु गंगा नदी का ओरिजिन होता है, और एक कामेत ग्लेशियर है, यहाँ से धौली गंगा नदी का ओरिजिन होता है। ये दोनों नदी आपस में मिलती हैं विष्णु प्रयाग में और यहाँ से इसका नाम हो जाता है अलकनंदा। आपको पता होना चाहिए कि अलकनंदा नदी किन किन का संगम है, विष्णु गंगा नदी का और धौली गंगा नदी का। हमारी उत्तर प्रदेश जीके की इस सीरीज में हम उत्तर प्रदेश का भूगोल या फिर उत्तर प्रदेश की ज्योग्राफी को स्टडी कर रहे थे और इसके अंतर्गत हमने उत्तर प्रदेश का फिजिकल डिवीजन, उत्तर प्रदेश का क्लाइमेट या फिर जलवायु और उत्तर प्रदेश की मिट्टियों को डिटेल में अध्ययन किया था। आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश का अपवाह तंत्र या फिर उत्तर प्रदेश की नदियाँ या फिर यहाँ का रिवर सिस्टम, तो इसको हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश की नदियाँ या फिर रिवर ऑफ उत्तर प्रदेश, है ना। तो पहले हम इसकी पूरी थ्योरी डिस्कस करेंगे और थ्योरी के बाद लास्ट में एक हमारा महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का सेक्शन रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं अपवाह तंत्र या फिर रिवर सिस्टम क्या होता है। तो एक मुख्य नदी व उसकी अन्य सहायक नदी या फिर ट्रिब्यूटरीज नदियों के संपूर्ण तंत्र को हम अपवाह तंत्र कहते हैं। तो इसको हम एक मैप के थ्रू समझते हैं। देखिए, ये एक मुख्य नदी है, है ना, इसके अलावा ये छोटी-छोटी इसकी अन्य सहायक नदियां हैं। तो जब एक बड़ी नदी में कोई छोटी-छोटी बहुत सारी नदियां आकर के मिलती हैं तो उस नदी के संपूर्ण सिस्टम को या फिर संपूर्ण तंत्र को क्या बोलते हैं, अपवाह तंत्र बोलते हैं, है ना। इसी को हम कैचमेंट एरिया भी बोलते हैं, रिवर बेसिन भी बोलते हैं, है ना। बहुत सारे नाम अलग-अलग दिए जाते हैं। उत्तर प्रदेश की सबसे प्रमुख नदियां गंगा और यमुना है। तो आपको पता ही होगा उत्तर प्रदेश की सबसे प्रमुख नदी कौन सी है, गंगा नदी है, और इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, यमुना। तो ये दो यहाँ की सबसे प्रमुख नदियां हैं। उत्तर प्रदेश में हिमालय से निकलकर आने वाली नदियां सदानीरा होती हैं, जबकि दक्षिणी पठार से निकलने वाली नदियां ग्रीष्म ऋतु में सूख जाती हैं। जो हिमालय से जितनी भी नदियां निकलती हैं उनमें वर्ष भर पानी की कोई कमी नहीं रहती है ना। उसका रीज़न ये है कि वो जो पानी उन्हें प्राप्त होता है वो ग्लेशियर के द्वारा या फिर आप ऐसा बोले बर्फ़ के जो पहाड़ होते हैं उनके द्वारा उसे पानी मिलता है, इसलिए उनमें कभी पानी की कमी नहीं होती। जबकि जो दक्षिणी पठार से नदियाँ निकलती हैं ना, जो आप देखेंगे जो बुंदेलखंड का पठार है दक्षिण में, तो वहाँ पर जो भी नदियाँ आती हैं तो वो ग्रीष्म ऋतु में सूख जाती हैं क्योंकि वो मानसून पर डिपेंड होती हैं। प्रदेश का उत्तरी एवं पश्चिमी भाग ऊंचा है तथा ढाल दक्षिण पूर्व की ओर है, अतः प्रदेश की अधिकांश नदियां उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती है ना। तो ये मैप से हम समझिए, देखिए जो उत्तर पश्चिमी पार्ट है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, ये क्या है, ये ऊंचा है, जबकि जो दक्षिण पूर्वी क्षेत्र है ये वाला, ये उत्तर प्रदेश का ढाल वाला एरिया है। इसलिए जो मैक्सिमम नदियां उत्तर प्रदेश में बहती हैं वो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर बहती हैं। तो आप मैप में भी देख सकते हैं जितनी भी नदियों का फ्लो है वो दक्षिण पूर्व की ओर है। उत्तरी प्रायद्वीपीय पठार का ढाल उत्तर की ओर है, इसलिए मध्य प्रदेश से निकलने वाली नदियां उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं। देखिए जो जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार है या फिर प्रायद्वीपीय भारत है, उसका जो उत्तरी प्रायद्वीपीय वाला भाग है, जो आप मध्य प्रदेश वाला भाग बोल सकते हैं ना, तो मध्य प्रदेश की जो नर्मदा भ्रंश के ऊपर वाली नदियां हैं वो सारी उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं। उसका कारण ये है कि जो उत्तर प्रायद्वीपीय भारत है, उत्तर प्रायद्वीपीय पठार है, उसका ढाल उत्तर की ओर है, है ना। यही कारण है कि ये चंबल, बेतवा, कैन और, और भी बहुत सारी नदियां हैं जो कि जो कि आकर के यमुना और गंगा में आकर के मिलती हैं, ठीक है। तो ये भी कॉन्सेप्ट बेस्ड पॉइंट है, आपको याद रखना है।
अब हम उत्तर प्रदेश की नदियों का वर्गीकरण समझते हैं ना कि उत्तर प्रदेश की जो नदियां हैं इनको हम कितने भागों में बांट सकते हैं। तो इनको हमने जो इनका जो हमने वर्गीकरण किया है वो कैसे किया है, उत्पत्ति के आधार पर या फिर ओरिजिन के आधार पर किया है। अर्थात जहाँ से नदियों का ओरिजिन होता है या फिर नदी जहाँ से निकलती है उस आधार पर हमने ये वर्गीकरण किया है, है ना। तो देखिए एक है हिमालयी नदियाँ, है ना। हिमालयी नदियाँ का मतलब है ऐसी नदियाँ जिनका ओरिजिन हिमालय पर्वत से या फिर हिमालय रीजन से होता है। दूसरी है मैदानी नदियाँ, है ना। मैदानी नदियाँ मतलब हमने फिजिकल डिवीजन अच्छे से पढ़ा है, है ना। नदियों के द्वारा जो मैदान बनाए गए हैं गंगा यमुना के द्वारा खासतौर पर, तो वहाँ से जो नदियाँ निकलती हैं उसे हम बोलते हैं मैदानी नदियाँ। और एक है पठारी नदियाँ, है ना, जो दक्षिण का पठार है, जो बुंदेलखंड का पठार रीजन है, वहाँ से जो नदियाँ निकलती हैं उसे हम बोलते हैं पठारी नदियाँ। तो देखिए हिमालयी नदियों के अंतर्गत कौन कौन सी नदियाँ, गंगा है, यमुना है, काली या फिर शारदा है, रामगंगा, गंडक, सरयू, रोहिणी, राप्ती। तो ये सारी नदियाँ कहाँ से निकलती हैं, हिमालयी नदियाँ। तो इनको हम चर्चा करेंगे डिटेल में, आप मैप में भी देख सकते हैं। मैदानी नदियों की बात करें तो गोमती है, पांडो है, वरुणा, सई और ईशान, ये सारी मैदानी नदियाँ जो कि मैदानी भाग से निकलती हैं। और एक है सोन, कैन, रिहंद, टॉन्स, बेतवा, चंबल, कन्हार है। तो ये जो दक्षिण ओर से आकर के मिलती हैं यमुना और गंगा में, तो ये पठारी नदियां हैं जो कि पठारी क्षेत्र से या फिर बुंदेलखंड के पठार वाले रीजन से निकलती हैं। चलिए अब इन नदियों को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम गंगा नदी को चर्चा करते हैं ना। इसके अन्य नाम क्या क्या हैं, तो पद्मा, जाह्नवी, सुरसरी, देवनदी, भागीरथी। तो ये सब गंगा के अन्य नाम भी हैं, आपको याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। उद्गम की बात करें तो उत्तराखंड राज्य के गोमुख के निकट गंगोत्री ग्लेशियर या फिर गंगोत्री हिमनद से इसका ओरिजिन होता है। अपने उद्गम स्थल या फिर प्लेस ऑफ ओरिजिन से जो ये गंगा का ओरिजिन होता है वो भागीरथी के नाम से होता है। अभी हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे गंगा नदी बनती है, है ना, अगली स्लाइड में। तो जब इसका ओरिजिन होता है तो भागीरथी के नाम से होता है, कहाँ से, गंगोत्री ग्लेशियर से। इसकी कुल लंबाई की बात करें तो 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। उत्तर प्रदेश में ये 1450 किलोमीटर बहती है। तो ये सारे फैक्चुअल डाटा है, आपको याद रखना है। मुहाने की बात करें तो गंगा की मुख्य धारा बांग्लादेश में प्रवेश करती है। बांग्लादेश में इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। पद्मा ब्रह्मपुत्र नदी जिसे बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है आकर के मिलती है और इसे इनकी संयुक्त धारा को मेघना के नाम से जाना जाता है। देखिए जो गंगा है, है ना, जो गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या बोला जाता है, पद्मा बोला जाता है। और जो यहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी आती है इसे बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। जब ये आपस में मिल जाती हैं तो इन्हें इनकी संयुक्त धारा को क्या बोला जाता है, मेघना के नाम से जाना जाता है। इसको हम बाद में भी चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार से ये बांग्लादेश में प्रवेश करती हैं और फिर डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो बाएं हाथ की या फिर लेफ्ट साइड की यदि हम सहायक नदियों की बात करें तो रामगंगा, गोमती, घाघरा, शारदा, गंडक, ये सारी बाएं हाथ की या फिर लेफ्ट साइड की ये नदियां हैं।
और यदि राइट साइड की बात करें, दाएं तट की बात करें तो यमुना, टोंस, सोन, है ना, ये सारी दाएं तट की सहायक नदियां हैं। गंगा नदी को पवित्र नदी, होली रिवर या फिर प्राणदायिनी रिवर भी कहा जाता है। तो आपको पता ही होगा गंगा की पवित्रता सब सर्वाधिक है, है ना, भारत में बहुत पवित्र नदी इसको माना जाता है। इसके अलावा इसे प्राणदायिनी रिवर भी कहा जाता है। प्राणदायिनी रिवर इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये पता नहीं कितने ही लोगों को पानी पिलाती है, इसके अलावा कितने ही लोगों का जीवन इस पर डिपेंड है, इसलिए इसे प्राणदायिनी नदी भी कहा जाता है। चलिए अब हम डिस्कस करेंगे आखिर गंगा बनती कैसी है। तो हम उत्तराखंड रीजन में जो ये पूरी गंगा बनती है उसको हम समझेंगे कैसे कैसे ये गंगा बनती है। तो देखिए सबसे पहले एक संतोपथ ग्लेशियर या फिर हिमनद है जहाँ से विष्णु गंगा नदी का ओरिजिन होता है, और एक कामेत ग्लेशियर है यहाँ से धौली गंगा नदी का ओरिजिन होता है। ये दोनों नदी आपस में मिलती हैं विष्णु प्रयाग में और यहाँ से इसका नाम हो जाता है अलकनंदा। आपको पता होना चाहिए कि अलकनंदा नदी किन किन का संगम है, विष्णु गंगा नदी का और धौली गंगा नदी का। इसके अलावा इसी अलकनंदा नदी में एक और नदी आकर के मिलती है जिसे हम नंदाकिनी नदी बोलते हैं। इसका ओरिजिन कहाँ से होता है, नंदा देवी ग्लेशियर या फिर हिमनद। देखिए जितने भी ये नदियाँ निकल रही हैं ये ग्लेशियर से निकल रही हैं या फिर हिमनद से निकल रही हैं। ग्लेशियर का मतलब है जो बर्फ के पहाड़ होते हैं उनका बर्फ ही पिघल पिघल के नदियों के रूप में आगे बढ़ता है। तो नंदाकिनी नदी नंदप्रयाग में आकर के मिलती है अलकनंदा से। फिर एक और पिंडारी ग्लेशियर से एक नदी निकलती है, पिंडार नदी, जिसे हम कर्णगंगा भी बोलते हैं, तो ये भी अलकनंदा में आकर के मिलती है कहाँ पर, कर्णप्रयाग में। अब देखिए ये एक विष्णु प्रयाग है, एक नंद प्रयाग है और एक कर्णप्रयाग है ना। प्रयाग क्यों बोला जाता है इसको, जो पवित्र नदियां होती हैं इनके मिलन स्थल को प्रयाग भी बोला जाता है, ठीक है। तो अलकनंदा नाम कहाँ से पड़ा है, विष्णु प्रयाग से। नंद प्रयाग में एक नंदाकिनी नदी मिली और कर्णप्रयाग में एक कर्णगंगा नदी आकर के इससे मिल रही है। चौराबाड़ी ग्लेशियर से एक और नदी निकलती है, मंदाकिनी नदी, है ना। केदारनाथ मंदिर भी इसी के किनारे स्थित है और जब अभी 2013 में बाढ़ आई थी तो मंदाकिनी और अलकनंदा नदी में ही आई थी। तो मंदाकिनी नदी निकलती है चौराबाड़ी ग्लेशियर से और अलकनंदा में आकर के मिलती है रुद्रप्रयाग में। तो ये कहाँ पर आकर मिल रही है ये भी आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर बच्चों को काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन भी होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको डिटेल में कवर किया है। फिर एक गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है भागीरथी नदी, है ना। कई बार इसको ही गंगा मान लिया जाता है और इसको ही बोला जाता है कि जो गंगा नदी का ओरिजिन है वो गंगोत्री से होता है भागीरथी के नाम से, ठीक है। तो गंगोत्री ग्लेशियर से भागीरथी का ओरिजिन होता है और ये अलकनंदा में जाकर के मिलती है। कहाँ पर मिलती है, देवप्रयाग में। एक नदी और है खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है, कौन सी, भीलांगना नदी। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, वैसे तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भीलांगना और भागीरथी के संगम पर एक डैम है जिसे हम टिहरी डैम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, जो कि भारत का सबसे ऊंचा डैम है। तो ये आपको याद रखना है, भीलांगना और भागीरथी के संगम पर टिहरी डैम है जो कि भारत का सबसे ऊंचा डैम है। तो देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी मिलती है, इसके बाद से इसका नाम क्या पड़ जाता है, गंगा, ठीक है। तो ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। देवप्रयाग में जब भागीरथी और अलकनंदा का मिलन होता है तो इसके बाद से इसका नाम गंगा नदी हो जाता है और हरिद्वार के बाद से ये मैदानी भाग में प्रवेश करती है और आगे चलकर ये बिजनौर से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। तो ये था उत्तराखंड वाले रीजन में गंगा नदी कैसे बनती है, तो ये मैंने आपको यहाँ पर बताया क्योंकि कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं और बच्चे यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं।
चलिए तो गंगा नदी के बारे में आगे समझते हैं। तो गंगा नदी प्रदेश के बिजनौर जनपद या फिर जिले से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और उत्तर प्रदेश के 27 जिलों में प्रवाहित होती है। तो देखिए यहाँ पर बिजनौर से ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है, है ना, और 27 जिलों में प्रवाहित होती है। 20 मार्च 2017 को उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने इसे एक ऐतिहासिक निर्णय में गंगा और यमुना को जीवित मानव का या फिर जीवित इकाई के रूप में दर्जा देने का आदेश दिया। तो देखिए ये एक ऐसी नदी है गंगा जिसे जीवित मानव या फिर जीवित इकाई का दर्जा मिला हुआ है। मतलब जैसे एक इंसान होता है उसी प्रकार से इसे भी कोर्ट के द्वारा जीवित इकाई का दर्जा दिया गया है, है ना। तो आपको याद रखना है। गंगा नदी के किनारे स्थित शहर की बात कर लेते हैं कि कौन कौन से शहर इसके किनारे स्थित हैं। तो एक प्रयागराज आपको पता ही होगा जहाँ पर यमुना और गंगा आपस में मिलती हैं, पहले से इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था। एक है वाराणसी, आप मैप में भी देख सकते हैं, कानपुर। तो ये कुछ प्रमुख शहर हैं जो कि इसके किनारे स्थित हैं। इसके अलावा अन्य शहर की बात करें तो KANNAUJ, बिठूर, मिर्जापुर, गाजीपुर, बलिया। तो ये कुछ अन्य शहर हैं जो कि गंगा नदी के किनारे स्थित हैं। अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, आपको याद रखना है। नवंबर 2008 में भारत सरकार द्वारा इसे राष्ट्रीय नदी या फिर नेशनल रिवर के रूप में घोषित किया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, ये हमारी राष्ट्रीय नदी या फिर नेशनल रिवर है। कब घोषित किया गया था भारत सरकार के द्वारा? नवंबर 2008 में। मीठे पानी या फिर फ्रेश या फिर फ्रेश वाटर की जो एक डॉल्फिन होती है, ठीक है, वो गंगा नदी में पाई जाती है और इसे राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषित किया गया है 2009 में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो जो कि हमारा राष्ट्रीय जलीय जीव है वो डॉल्फिन है, और कौन सी डॉल्फिन है? गंगा डॉल्फिन है ना। गंगा गंगा नदी में ये पाई जाती है फ्रेश वाटर में, और 2009 में इसे राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया। गंगा नदी में प्रदूषण नियंत्रण करने के लिए तथा इसकी सफाई के लिए जुलाई 2014 में भारत सरकार द्वारा नमामि गंगे नामक एक परियोजना या फिर प्रोजेक्ट प्रारंभ किया गया, ठीक है। तो 2014 में एक प्रोजेक्ट चलाया गया था, नमामि गंगे प्रोजेक्ट। इसका उद्देश्य क्या था? गंगा के प्रदूषण को नियंत्रित करना या फिर इसकी साफ सफाई करना। तो आपको याद रखना है। एक नोट देख लेते हैं। गंगा नदी के जल में बैक्टीरियोफेज नामक एक विषाणु या फिर वायरस पाया जाता है जो कि अन्य जीवाणुओं व अन्य हानिकारक सूक्ष्म जीवों को जीवित नहीं रहने देता, ठीक है। इसलिए माना जाता है कि गंगा का जो पानी है काफी ज्यादा साफ होता है, काफी ज्यादा प्योर होता है, क्योंकि इसमें एक विषाणु पाया जाता है ना, बैक्टीरियोफेज नामक नाम का एक विषाणु पाया जाता है जो कि सूक्ष्म जीव होते हैं और जीवाणु होते हैं, उनको ये जीवित नहीं रहना देता। तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा बनाए गए डेल्टा को सुंदरवन डेल्टा के नाम से जाना जाता है। गंगा ब्रह्मपुत्र का सुंदरवन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है ना, वर्ल्ड लार्जेस्ट डेल्टा है। तो देखिए यहाँ पर जब गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी प्रवेश करती हैं बांग्लादेश में, और बांग्लादेश के वजह भी बंगाल की खाड़ी में गिरती है ना, तो ये डेल्टा बनाते हुए गिरती है ना। ये आप यहाँ पे इमेज भी मैंने आपको डाली है, आप देख सकते हैं ना। डेल्टा मतलब क्या होता है? देखिए जब नदी अपने मुहाने पर पहुंचती है, मुहाने का मतलब है जब समुद्र के पास पहुंचने वाली होती है, तो अन्य बहुत सारी छोटी छोटी वितरिकाओं में इस प्रकार से विभाजित हो जाती है ना, और ऐसे फिर वो समुद्र में जाकर के मिल जाती है, तो इसे हम बोलते हैं डेल्टा।
सुंदरवन डेल्टा मैंग्रोव वनों या फिर मैंग्रोव या फिर मैंग्रोव फॉरेस्ट के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है ना। मैंग्रोव फॉरेस्ट किस लिए जाने जाते हैं? देखिए, जहाँ पर भी फ्रेश वाटर और जो खारा पानी होता है समुद्र का ये मिलते हैं तो वहाँ पर अक्सर मैंग्रोव वनों का विकास हो जाता है। ये काफ़ी सख्त और मजबूत पेड़ होते हैं जो कि कोस्टल या फिर तटीय क्षेत्रों को सुनामी, तूफानों आदि से भी संरक्षित करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैंग्रोव वन भी पाए जाते हैं। तत्पश्चात आगे बढ़ते हुए यह बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल से होकर बांग्लादेश में प्रवेश करती है और अंत में बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है, है ना। तो आपको यह पता होना चाहिए कहाँ कहाँ बहती है, किन किन राज्यों में। सबसे पहले उत्तराखंड से इसका ओरिजिन होता है, फिर उत्तर प्रदेश आती है, उत्तर प्रदेश के बाद बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल होते हुए ये पद्मा के नाम से बांग्लादेश में प्रवेश करती है, है ना। और फिर ब्रह्मपुत्र में मिलती है, फिर इनकी संयुक्त धारा को मेघना बोलते हैं और मेघना जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो पांच राज्यों में प्रवाहित होती है। सर्वाधिक कहाँ? उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती है और सबसे कम झारखंड में प्रवाहित होती है। गंगा नदी के बाएं तट से मिलने वाली प्रमुख नदी है ना। अब इसकी कुछ हम सहायक नदियां जो कि बाएं ओर से मिलती हैं उनको देखते हैं एक एक करके। पहली है रामगंगा नदी। इसका उद्गम की हम बात करें तो पौड़ी गढ़वाल की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है ना, हिमालय रीजन से होता है। मुहाना बात करें तो KANNAUJ, जिसे हम इत्र नगरी के नाम से भी जानते हैं, KANNAUJ में गंगा से ये मिल जाती है। शिवालिक श्रेणी को पार करते हुए नैनीताल से बहते हुए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से बहती है ये और उत्तर प्रदेश के नजीबाबाद के समीप मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है। मैदानी यात्रा के 24 किलोमीटर के उपरांत कोह नदी इससे आकर के मिलती है ना। तो ये कुछ फैक्ट मैंने यहाँ इस लाइन में कवर किए हैं, आपको याद रखना है ना। शिवालिक को पार करती है, उसके बाद नैनीताल से ये बहती है ना, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से। उसके बाद उसके बाद उत्तर प्रदेश में नजीबाबाद के समीप मैदानी क्षेत्र में या फिर मैदानी भूभाग में प्रवेश करती है, है ना। और एक कोह नदी इसकी प्रमुख सहायक नदी है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। बरेली रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखना है। जो बरेली है वो रामगंगा नदी के किनारे स्थित है। अगली नदी है गोमती नदी। इसका यदि उद्गम की बात करूँ तो फुलहर झील पीलीभीत जिला से इसका ओरिजिन होता है, है ना। मुहाने की बात करूं तो गाजीपुर के समीप कैथी नामक स्थान पर गंगा नदी से ये मिलती है ना, तो गंगा में जाकर ही मिलती है गाजीपुर के समीप। गोमती नदी के तट पर लखनऊ और जौनपुर शहर स्थित है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लखनऊ और जौनपुर किस नदी के किनारे है? तो गोमती नदी के किनारे स्थित है। मैप में भी मैंने आपको यहाँ पर बताया, देखिए है ना, कैथी नामक स्थान पर आकर के गंगा से ये मिलती है। सई नदी इसकी एक प्रमुख सहायक नदी है, ठीक है, तो सई इसकी सहायक नदी काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अगली नदी है घाघरा नदी। उद्गम की बात करूँ तो मानसरोवर झील है ना, तिब्बत वाले रीजन से इसका उद्गम होता है। मापचा चुंग हिमनद या फिर ग्लेशियर से इसका उद्गम होता है, तिब्बत प्लेट्यू से या फिर तिब्बत रीजन से। मुहाने की बात करें तो बिहार के छपरा में गंगा नदी में जाकर के ये मिलती है, है ना। तो बिहार के छपरा में गंगा से ये मिलती है और बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच थोड़ी ये सीमा भी बनाती है ना, ये आप मैप में भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये बाउंड्री का निर्माण भी करती है। सहायक नदियों की बात करें तो सरयू, शारदा, राप्ती, छोटी गंडक ये इसकी कुछ सहायक नदियां हैं। यह नदी कुछ दूर तक बिहार और उत्तर प्रदेश के मध्य बाउंड्री या फिर सीमा बनाती है। तो अभी मैंने आपको बताया बिहार और उत्तर प्रदेश के मध्य थोड़ा सा ये बाउंड्री का निर्माण करती है।
इसे सरयू नाम से भी जाना जाता है ना, इसे सरयू नदी के नाम से भी जाना जाता है। भगवान राम की जन्मभूमि अयोध्या सरयू नदी के किनारे, तो आपको सबको पता ही होगा कि जो अयोध्या है वो सरयू नदी के किनारे स्थित है और सरयू नदी किसका घाघरा को भी सरयू नदी के नाम से ही जाना जाता है ना। चलिए अब बात करते हैं शारदा नदी की। तो उद्गम कहाँ से है? नेपाल हिमालय के मिलान हिमनद या फिर मिलान ग्लेशियर से इसका उद्गम होता है। मुहाने की बात करें तो सीतापुर के वासरा के समीप घाघरा नदी में ये आकर के मिलती है ना, तो घाघरा नदी में जाकर के मिलती है। अपने उद्गम स्थल से गौरी गंगा के नाम से जानी जाती है, तो जब इसका उद्गम होता है तो इसे गौरी गंगा नदी कहा जाता है। टकनपुर बहरामपुर में घाघरा नदी में मिलती है ना, तो यहाँ पे आप देखिए मैंने आपको बताया घाघरा नदी में आकर के मिलती है किस स्थान पर, टकनपुर या फिर बहरामपुर के पास। यह नदी उत्तर प्रदेश में पीलीभीत जिले से प्रवेश करती है तथा नेपाल व पीलीभीत की सीमा बाउंड्री को निर्धारित करती है ना। तो जब ये एंटर करती है तो पीलीभीत जिले से एंटर करती है और कुछ नेपाल और पीलीभीत या फिर नेपाल और उत्तर प्रदेश की कुछ सीमा भी ये बनाती है, तो आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं राप्ती नदी की। उद्गम स्थान नेपाल या फिर लघु हिमालय से होता है, धौलागिरी के दक्षिणी में रुकुमकोट के निकट से, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो लघु हिमालय है या फिर मध्य हिमालय जिसे हम बोलते हैं, तो वहां से इसका ओरिजिन होता है। रुकुमकोट नामक एक स्थान है। मुहाने की बात करें तो देवरिया के बहरज नामक स्थान पर घाघरा नदी से जाकर के मिलती है ना। तो राप्ती नदी किसमें मिलती है, ये देखिए मैंने आपको बताया है, घाघरा नदी में जाकर के मिलती है। गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे स्थित है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गोरखपुर किस नदी के किनारे अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो राप्ती नदी के किनारे स्थित है। रोहिणी इसकी मुख्य सहायक नदी है, एक नदी है रोहिणी जो कि इसकी राप्ती की सहायक नदी है। तो ये सारे पॉइंट फैक्चुअल हैं, आपको याद रखने हैं। राप्ती की एक उत्तरी मुख्य शाखा बूढ़ी गंडक कहलाती है। राप्ती की एक उत्तरी मुख्य शाखा है जिसे हम बूढ़ी गंडक के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं गंडक नदी की। उद्गम स्थल कहाँ से हुआ इसका, तो नेपाल हिमालय से इसका ओरिजिन होता है। मुहाना कहाँ है, तो सोनपुर हाजीपुर के पास जाकर के गंगा में मिलती है, तो सीधे गंगा में मिलती है बिहार में जाकर के ये यह बिहार व उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है, है ना। तो ये गंडक नदी जो है बिहार और उत्तर प्रदेश की कुछ सीमा को निर्धारित करती है। देखिए मैप में मैंने बताया है आपको। यह नदी काली गंडक और त्रिशूली गंगा नदियों के संगम से बनी है, ठीक है। तो ये दो नदियां जब आपस में मिलती हैं तो गंडक नदी का निर्माण करती हैं। गंगा नदी के दाएं तट पर मिलने, अब हम अभी हमने बाएं तट से आकर मिलने वाली नदियां पढ़ी, अब हम पढ़ेंगे दाएं तट से आकर मिलने वाली प्रमुख नदियां, है ना। तो सबसे प्रमुख नदी पहले हम पढ़ते हैं यमुना नदी। तो इसका उद्गम स्थल कहाँ से है, हिमालय की बंदरपूंछ श्रेणी से, है ना। यमुनोत्री ग्लेशियर से इसका ओरिजिन होता है, आपको पता ही होगा, गढ़वाल हिमालय से। इसका मुहाना प्रयागराज इलाहाबाद गंगा नदी में आकर के मिलती है, ये सब आपको पता होगा। लंबाई की बात करें तो तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है।
सहायक नदियों की बात करें तो चंबल, बेतवा, सिंध, हिंडन, वरुणा ये सभी इसकी सहायक नदियां हैं जो कि इसके दाहिनी साइड या फिर राइट साइड से इसमें आकर के मिलती हैं। यह गंगा नदी की सबसे पश्चिमी व सबसे बड़ी सहायक नदी है ना। तो ओवरऑल भारत में भी आप देखते हो तो सबसे कोई बड़ी सहायक नदी है तो वो यमुना ही है, आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण नदी है। सहारनपुर के फैजाबाद नामक स्थान से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। इसकी कुल लंबाई 1375 किलोमीटर है, तो मैंने आपको पहले भी बता दी लंबाई। इसके किनारे स्थित शहर की बात करें तो दिल्ली है, मथुरा है, इसके अलावा आगरा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है तीनों नगर, आपको याद रखना है, दिल्ली, मथुरा, आगरा। ये किसके किनारे स्थित है? यमुना नदी के किनारे। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश, इन राज्यों में ये प्रवाहित होती है, है ना। देखिए उत्तर प्रदेश उत्तराखंड से निकलती है, फिर हिमाचल प्रदेश जाती है, हरियाणा जाती है, फिर दिल्ली आती है और फिर उत्तर प्रदेश में आकर के प्रयागराज में गंगा से मिल जाती है। इसके अन्य नाम की बात करें तो इसे यम की बहन और सूर्यपुत्री भी कहा जाता है। तो ये सारे पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यमुना नदी उत्तर प्रदेश और भारत की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नदी है। सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। अब हम बात करते हैं चंबल नदी की। तो इसका उद्गम महू जाना पाँव से होता है ना, इंदौर जिले के अंतर्गत है, विंध्याचल पहाड़ी में। मुहाने की बात करें तो मुरादगंज के पास इटावा से लगभग 40 किलोमीटर दूर यमुना नदी में आकर के मिलती है ना। तो यमुना नदी में आकर के मिलती है। देखिए मैप में भी मैंने आपको बताया है, इटावा के पास आकर के। सहायक नदियों की बात करें तो बनास, पार्वती, क्षिप्रा, मेज, कुमारी, ये सारी इसकी सहायक नदियां हैं। यह नदी प्रदेश के आगरा व इटावा जिले की सीमा बनाती है, है ना। तो आगरा और इटावा जिले की सीमा बनाती है यूपी में आकर के। यह नदी अवनाली का अपरदन या फिर गली इरोजन के लिए जानी जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी नदी है जो अवनाली का अपरदन करती है या फिर गली इरोजन करती है, तो चंबल नदी है ना। देखिए अवनाली का अपरदन क्या है, बड़े बड़े खड्डों का निर्माण करती है, बड़े बड़े खड्डों का निर्माण करती है या फिर बीहड़ों का निर्माण करती है। आप जानते होंगे चंबल के डाकू इन्हीं बीहड़ में छुपे हुए होते थे, है ना। तो ये अवनाली का अपरदन करती है चंबल नदी। अब हम बात करते हैं बेतवा नदी की। तो इसका ओरिजिन रायसेन का कुमरा गांव है ना, रायसेन के कुमरा गांव से मध्य प्रदेश से ये निकलती है। मुहाना हमीरपुर के पास आकर के यमुना में मिल जाती है, तो ये भी यमुना में आकर के मिल रही है। आगे बात करते हैं सिंध नदी की। विदिशा जिले की सिरोंज तहसील से निकल रही है, मुहाना जलौन के पास यमुना में आकर के मिल रही है। आगे है कैन नदी। छोटी छोटी नदियां हैं, कुछ कुछ पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, सारी मध्य प्रदेश की नदियां हैं। कैन नदी की बात करें तो कैमूर की पहाड़ी के उत्तरी ढाल से ये निकल रही है, है ना, और बांदा जनपद में प्रवेश करती है और भोजहा नामक स्थान पर यमुना से मिलती है। ये सारी नदियां कहाँ पे आकर के मिल रही हैं, यमुना में आकर के मिल रही हैं। अगली है हिंडन नदी। तो सहारनपुर जिले के निचले हिमालय क्षेत्र के ऊपरी शिवालिक पर्वतमाला से निकलती है, तो शिवालिक क्षेत्र से निकलती है। मुहाने की बात करूँ तो नोएडा के पास यमुना नदी में आकर के मिलती है। तो ये हिंडन नदी, ये सारी नदियां मैंने आपको मैप में बनाई है, आप देखते जाइए।
कि अब हम बात करते हैं गंगा की कुछ सहायक नदियाँ, तो एक है टोंस नदी, है ना, ये कैमूर की पहाड़ी या फिर विंध्य रेंज से निकलती है, मैहर के निकट से, तमसा कुंड से, और मोहाना प्रयागराज के निकट गंगा नदी में आकर के मिल जाती है। सोन नदी की बात करें तो अमरकंटक से निकलती है, मध्य प्रदेश सोनकुंड नामक स्थान से निकलती है, पटना में आरा के निकट गंगा नदी में मिल जाती है ना, सोनभद्र जिले से होते हुए ये बहती है यूपी में और आगे बिहार में जाकर के गंगा से मिलती है। बनास, गोपद और रिहंद ये कुछ इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। इस नदी को स्वर्ण नदी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। ऐसी कौन सी नदी जैसे स्वर्ण के नाम से जाना जाता है या फिर स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है, तो सोन नदी। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद से होकर के बिहार में प्रवेश करती है ना। देखिए मैप में मैंने आपको बताया है सोनभद्र जनपद से होते हुए फिर बिहार में प्रवेश करती है और गंगा में जाकर के मिल जाती है। चलिए अब हम महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? राष्ट्रीय जलमार्ग एक किसको बोला जाता है, तो किस नदी पर है वो? गंगा नदी पर है, है ना, है ना। इसको क्या बोला जाता है? नेशनल वाटर हाईवे। तो गंगा नदी पर बना है ये, कहाँ से कहाँ तक बना है? इलाहाबाद से हल्दिया तक, तो ये आपको याद रखना है। अगला है, केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा गंगा नदी को किया गया है। नवंबर 2008 में इसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो बिठूर गंगा नदी के किनारे सही है, गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे है, है ना। सी आंसर हो जाएगा। जौनपुर, है ना, ये गलत है। तो जौनपुर किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे है, सई नदी के किनारे स्थित नहीं है। और कौशाम्बी भी यमुना नदी के किनारे है, तो सी आंसर इसका सही हो जाएगा। निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, राप्ती नदी। मैंने आपको बताया था राप्ती नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? गोरखपुर शहर स्थित है। निम्न में से कौन सी नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है, है ना? तो उत्तर दिशा में कौन? चंबल बहती है, केन भी बहती है और बेतवा, बेतवा भी बहती है। तो गंडक नदी नहीं बहती है, गंडक नदी हिमालय से आती है इसके, है ना, लेफ्ट हैंड साइड से आती है, तो ये हिमालय रीजन से आती है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में बहने वाली नदियों को उनके उद्गम के आधार पर कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो तीन भागों में विभाजित किया गया है। एक होती है हिमालय से निकलने वाली नदियां, एक होती है मैदानी क्षेत्र से निकलने वाली नदियां और एक होती है पठारी क्षेत्र से निकलने वाली नदियां। तो तीन भागों में विभाजित किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्रदेश में बहने वाली कौन सी नदी गंगा के मैदानी भागों से नहीं निकलती है? तो ऐसी कौन सी नदी है जो गंगा के मैदानी भाग से नहीं निकलती? तो इसका आंसर हो जाएगा रामगंगा नदी। मैंने आपको बताया था ये हिमालय क्षेत्र से निकलती है ना, गोमती भी मैदानी क्षेत्र से निकलती है, वरुणा भी निकलती है और सई भी निकलती है, रामगंगा नहीं निकलती है। दक्षिणी पठार से निम्नलिखित में से कौन सी नदी नहीं निकलती है? तो दक्षिण के पठार की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा सोन भी निकलती है, रिहंद भी निकलती है, टोंस भी निकलती है, पांडु नदी नहीं निकलती है, तो डी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रदेश में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है? तो ये सब आपको पता होगा, इसका आंसर डी हो जाएगा, यमुना नदी सबसे बड़ी सहायक नदी है गंगा की।
गंगा नदी प्रदेश में किस जनपद से प्रवेश करती है? तो बिजनौर जनपद से प्रवेश करती है, है ना, और बलिया से एग्जिट करती है, ये आपको पता ही होगा, कई बार मैंने रिपीट किया था। गंगा नदी की प्रदेश में कुल कितनी लंबाई है? तो गंगा नदी की प्रदेश में कितनी लंबाई है? 1450 किलोमीटर, इसका सी आंसर हो जाएगा। अलकनंदा और भागीरथी नदियों के किस स्थान पर मिलने से यह गंगा नदी कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा, मैंने बहुत डिटेल में बताया था, देवप्रयाग जब ये मिलती है तो इसके बाद से इसका नाम गंगा हो जाता है। केदारनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस नदी के तट पर है? तो तेरह इसका आंसर हो जाएगा डी, मंदाकिनी नदी पर स्थित है। मैंने आपको बताया था इस पर बाढ़ भी आई थी, है ना, केदारनाथ का मंदिर, हालांकि इसमें थोड़ी बहुत क्षति हुई थी, ज़्यादा कुछ क्षति हुई नहीं थी। चौराबाड़ी ग्लेशियर से इसका ओरिजिन होता है। गंगा नदी में प्रदूषण पर नियंत्रण करने और उसकी सफाई के लिए नमामि गंगे कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा जुलाई 2014 से नमामि गंगे प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था गंगा की स्वच्छता के लिए। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा कौन सी दो नदियां बनाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां बनाती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी नदी इत्र नगरी के नाम से भी जानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा कन्नौज, सी आंसर हो जाएगा, आपको पता ही होगा। गंडक नदी किस स्थान पर गंगा से मिल जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सोनपुर में गंडक नदी किससे मिलती है? गंगा से मिलती है। सई नदी किसकी सहायक नदी है? तो गोमती की सहायक नदी है सई नदी, मैंने आपको बताया था। घाघरा नदी किन दो राज्यों की सीमा बनाती है? तो इसका आंसर आपको पता ही होगा, यूपी और बिहार की। 19 का बी आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा बनाती है घाघरा नदी। अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? तो सी, सरयू नदी के किनारे स्थित है। नेपाल व उत्तर प्रदेश की सीमा का निर्धारण कौन सी नदी करती है? तो सी आंसर हो जाएगा, शारदा नदी करती है नेपाल और उत्तर प्रदेश की सीमा का निर्धारण। यमुना नदी के किनारे स्थित प्रमुख शहरों में कौन कौन से शहर हैं? तो कौन कौन से शहर स्थित है? आगरा भी स्थित है, दिल्ली भी स्थित है और मथुरा भी स्थित है। तो डी आंसर हो जाएगा ये सभी या फिर ये तीनों। यमुना नदी प्रदेश के किस स्थान से होकर के प्रवेश करती है? तो फैजाबाद से ये प्रवेश करती है, ये भी पॉइंट मैंने आपको बताया था। चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? तो चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? यमुना की सहायक नदी है। इटावा के पास आकर के यमुना से मिलती है यूपी में। तो ये थे दोस्तों हमारे 24 महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन। आशा करता हूँ पूरा लेक्चर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।